इसे बनाने के लिए आपको ज़रुत होगी दो मीटर नेट फैबरिक की और एक मीटर उपर की बॉड़िस बनाने के लिए अगर आपको अस्तर लगाना हो तो एक मीटर अस्तर भी आपको लगेगा तो अचेले शुरू करते हैं सबसे पहले आप बॉड़िस का फैबरिक यहाँ पर मैंने लीया है जिसे एक हाफ में मैं फोल्ड कर लूँगी है का फैबरिक सीतूर नहीं तरहाँ काफी थिक था इसलिए मुझे अस्तesz लगाने की जरुत नहीं पड़ी सो यहाँ आप दिख सकते हैं मैंने इससे एक बारी फोल्ड कर लिया है अग बारी फोल्ड करने के बाद दुबारा यहाँ पर मैं इससे फोल्ड कर लूँगी फोल्ड करने के बाद एक साइड खुली वी होगी, एक साइड बंद, बंद साइड पे आप अपनी कोई भी कुड़ती ले, आम होल की नीचे से उसे रखिए, जैसे कि रेक सकते हैं, आम होल का भाग उपर होगा, हमें सिर्फ यहां पर आम होल के नीचे की जो बॉड़ी की आप जोडते हुए रखिए, मुझे जैदा 15 इंच, मैंने 4 इंच स्ट्राप जोड़ा था, इसलिए मैंने सिर्फ 12 इंच लिया है, अब फोल्डेट साइड पे गला मैजर करेंगे, धाई इंच पे कट करेंगे, और साइड में पाच इंच पे पॉइंच पॉइंच पॉइं और एक बैक के लिए, तो इस तरीके से है, अगर आपको अस्तर लगाना है इन फाब्रिक पे, तो आप अस्तर का फाब्रिक लीजे, जैसे कि आप देख सकते हैं, अस्तर का फाब्रिक और इस फाब्रिक को एक के उपर एक रखना होगा, और आपको सिलाई कर देनी होगी, इ आम हुल के साइड पे ओल ओवर लेस लगा लूँगी यानि इसी लेस की में पटी भी ड्रॉ करूँगी तो चार इंच की पटी चाहेता तो मैं लंबाई लूँगी आट इंच की जिसे फोल्ट करने के बाद हो जाएगा चार इंच तो इस तरीके से हमें पटी भी अटाच कर सबसे पर लेना होगा यह पर शाद आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी से अमारा अपर का बॉड़िस तयार हो चुका है अब नीचे का घीरा तयार करने के लिए मैंने आ पर लिया है तीन मीटर का नेट का फाब्रिक जिससे हमारा घीरा अच्छा है इस फें चोटे चोटे चुन देते हुए, प्रीट्स लगा लेना होगा, आपको नेट का फाबरिक पहले रखना होगा, फिर उसके नीचे अस्तर का फाबरिक रखना होगा, फिर प्रीट्स बनाना होगा, जिससे आपका जो घेरा है, वो काफी जदा बाउंसी आए, यहाँ पर आप देख सकते हैं, म बस इसे flip कर के side की सिलाई देनी होगी, पहले net को सिलाई देनी होगी, फिर उसके बाद अस्तर की सिलाई देनी होगी, इस तरीके से आप देख सकते हैं, मैंने सिलाई दे रही है, sides बर्स, अब हमें बोडिज अटाच कर लेना होगा इसके साथ, अब all our bodies अटाच कर लेंगे, अब हमारा ये गाउन तेयार होगा, बहुत ही quick है guys, अगर आप beginner हैं, तो भी आप इसे आसानी से बना सकते हैं, अगर मेरे explanation में आपको कुछ चीज नहीं समझ मैं हैं, तो आप comment down करके मुझसे जरूर पूछ सकते हैं, अगर अपको ये वीडियो पसंद आए, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर कीजए, और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, तैंक्यू सो मच पर वाचिं गाइस, बबाई, तिल दे नेक्स टाइम,